प्रभातकावर.com विश्वास वही रवतार नहीं IPL 2022 में अब तक 16 मुकाबले हो चुके हैं जिसके बाद पॉइंट टेवल में भी भारी बदलावाया है अपना पहला IPL खेल रहे लखनो सुपर जाइंट्स और गुजरात टाइटन्स पुरानी टीमों पर भारी पड़ती नजरा रही है गुजरात ने सुक्रुवार को खेले गए मुकाबले में पंजाब किंग्स पर 6 विकेट की धामा कईदार जीत दर्ज की और पॉइंट टेवल में नमबर दो पर कबजा कर लिया मौजुदा IPL में 4 मैच खेल कर कुलकाता नाइट राइटर्स की टीम 3 जीत और एक हार के बाद अंकत अलिका में 6 अंकों के साथ टौप पर पहुँच गई है कुलकाता का नेट रन रेट भी अन्य टीमों से बहतर है पहला IPL खेल रहे गुजराद टाइटन्स की टीम ने अब तक अपने सारे मुकाबले जीत कर दूसरे अस्थान पर पहुँच गई है गुजराद के 3 मैचों में 3 जीत के बाद कुल 6 पोइंट है और नेट रन रेट कम होने की वज़ा से के कियार से पीछे है जबकि नई टीम लखनों सुपर जायन्स 4 मैचों में 3 जीत और एक हार के बाद 6 अंक लेकर तीसरे अस्थान पर पहुँच गई है IPL 2022 चेंपियन टीमों के लिए अब तक अच्छा नहीं रहा है चेने सुपर किंग्स और मॉंबई इंडियन्स ने अभी तक अपना खाता भी नहीं खोला है दोनों टीमों ने 3-3 मुकाबले खेले हैं जिसमें सभी में उन्हें हार का सामना करना पड़ा जबकि राजस्थान रोयल्स की टीम 3 मैच में 2 जीत और एक हार के बाद 4 अंक लेकर 4 अस्थान पर पहुँच गई है वहीं RCB 3 मैच में 2 जीत और एक हार के बाद 4 अंक लेकर 5 में अस्थान पर पहुँच गई है पंजाब किंग्स चार मैच में दो जीत और दो हार के बाद चार अंख लेकर छटे अस्थान पर पहुच गई है जबकि चन्याई सुपर किंग्स आठ में मुंबई इंडियन्स नौवे और अपने दोनों मुकाबले हार कर सन्राइजर सहदराबाद की टीम सबसे आखरी अस्थान पर बनी हुई है